तो गाइस जैसे कि आप सभी को याद होगा कि इसके पहले वाले एपिसोड में Minchan की बहुत ज्यादा इच्छा थी कि वो भी स्कूल जाए, इसीलिए उसका एडमिशन करवाने के लिए हम लोग पहुंच गए shinchan के स्कूल। और वहां पर पहुंचने के बाद मैं shinchan के प्रिंसिपल से Minchan के एडमिशन के लिए बात कर रहा था और यहाँ पर ये तीनों जन स्कूल का कैंपस घूम रहे थे, जबकि मैंने इन्हें मना किया था। फाइनली Minchan का एडमिशन हो जाता है। उसके बाद हम उन दोनों को लेके वहां से निकल जाते हैं और सीधा पहुंचते हैं मेरे दोस्त के पास, ताकि उनका ट्यूशन मैं वहां पर लगवा सकूं। उसके बाद हम लोग घर पर आ जाते हैं। अब देखते हैं आगे क्या होता है। चलो बच्चों अब जल्दी से सो जाओ, कल सुबह तुम्हारी स्कूल भी है, याद है क्या नहीं तुमको?
अरे मैं क्या याद करूं, मेरे तो रोज का काम है।
अरे पर Minchan का तो पहला दिन है ना।
अरे फ्रैंकलिन भैया मैं आपसे झूठ नहीं बोलूंगा, पर अब मुझे बहुत ही अजीब सा लग रहा है, मैं बहुत ज्यादा नर्वस हो रहा हूँ।
अरे कोई बात नहीं Minchan, पहले दिन हर कोई नर्वस होता है।
अरे पर फिर भी मैं तो कभी स्कूल गया भी नहीं हूँ, ना मैंने कभी कोई दोस्त बनाए हैं।
अरे तो दोस्ती करने में कौन सा टाइम जाता है, और मुझे पक्का पता है कि तू सबको पसंद आएगा।
अरे हाँ ये बात तो फ्रैंकलिन भैया ने एकदम सही बोली, पर एक बात और है, तुम मेरे जितने पसंद नहीं आओगे सबको।
shinchan यार तू उसको डीमोटिवेट कर रहा है कि मोटिवेट कर रहा है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा तेरा।
अरे नहीं ऐसी बात नहीं है, मैं तो इसको मोटिवेट ही कर रहा हूँ। मेरे बोलने का मतलब तो बस इतना था कि मैं तुमसे ज्यादा कूल हूँ।
होगा तो कूल अपने घर पर।
अरे तो हाँ मैं अपने घर पर ही तो हूँ।
अबे यार इससे बहस करके कोई मतलब नहीं है।
अरे नहीं नहीं फ्रैंकलिन भैया, shinchan भैया एकदम सही बोल रही है, वो मुझसे बहुत ज्यादा स्मार्ट है। ये देखा फ्रैंकलिन भैया, Minchan को भी ये सब पता है।
shinchan यहाँ तेरी कोई तारीफ नहीं कर रहा है, तू जबरदस्ती खुद की तारीफ कर रहा है। अब मुझे आगे और कुछ नहीं सुनना, तुम लोग चुपचाप सो जाओ, मुझे कल कोई देरी नहीं चाहिए, ना ही कोई नखरा, समझा Minchan? तुझे भी बोल रहा हूँ मैं।
अरे प्लीज फ्रैंकलिन भैया ऐसे चिल्लाओ मत, मैं पहले से ही काफी डरा हुआ हूँ। अब है ना आप मुझ पर प्रेशर डाल रही हो।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया ये बहुत ही गलत बात है। अबे यार तुम लोग मेरी हर बात को है ना गलत वे में ही लो, मैं बस बोल रहा हूँ कि अभी सो जाओ ताकि सुबह अच्छे से स्कूल के लिए उठ पाओ।
अच्छा ठीक है जैसा आप कहो, मैं डरूंगा नहीं, मैं सुबह स्कूल जाऊंगा। और एक बात Minchan, तुम्हें डरने की तो वैसे भी जरूरत नहीं है, तुम थोड़ी ना अकेले जाने वाले हो, मैं तुम्हारे साथी तो हूँ, हम दोनों भाई मिलके स्कूल जाएंगे।
ये देख Minchan, अब तो shinchan भी बोल रहा है, अब तो मान जा, वो हमेशा तेरे साथ ही होगा, तुम लोग एक ही स्कूल में हो। चलो बच्चों यार बहुत हो गया, अब मुझे नींद आ रही है, तुम लोग भी सो जाओ, गुड नाइट।
अरे फ्रैंकलिन भैया तो सोने चले गए और shinchan भैया तो सो भी गई है। ये देखो चौबीस हो गया, पर क्या करूं मुझे नींद ही नहीं आ रही है, मैं बहुत ज्यादा नर्वस हो रहा हूँ, मुझे नहीं जाना स्कूल, मुझे नहीं लगता वो सब मैं हैंडल कर पाऊंगा। मुझे पहले ही बड़ी बड़ी बातें करनी नहीं चाहिए थी। एक काम करता हूँ, थोड़े दिनों के लिए घर से भाग जाता हूँ ताकि मुझे स्कूल ना जाना पड़े। जब मैं स्टार्टिंग में स्कूल नहीं जाऊंगा ना तो वो लोग मुझे स्कूल से निकाल देंगे। अरे हाँ ये आइडिया ही मेरे लिए सबसे अच्छा होगा। अगर सुबह इन्होंने मुझे यहाँ पर देख लिया ना तो ये लोग मुझे जबरदस्ती स्कूल भेज देंगे, ये लोग मेरी बात को समझेंगे ही नहीं। मैं बहुत ज्यादा डरा हुआ हूँ, मैं इससे पहले कभी भी स्कूल नहीं गया हूँ, ये मेरे लिए बहुत ज्यादा नया नया हो जाएगा। मुझे माफ कर देना भाइयों, पर मुझे जाना पड़ेगा वरना तुम लोग मुझे स्कूल भेज दोगे। जल्दी जल्दी घर से भाग जाता हूँ, मैं किसी की नजर में ही नहीं आऊंगा। जब मैं इनको सुबह दिखूंगा ही नहीं तो स्कूल क्या भेजेंगे, यही मेरे लिए सबसे अच्छा होगा।
चलो भाई साहब फाइनली सुबह हो गई, अब जाके बच्चे लोगों को उठा देते हैं वरना ये लोग स्कूल के लिए लेट हो जाएंगे। चॉप को उठा के तो मतलब नहीं है। एक मिनट, अबे Minchan कहाँ गया? कहीं ऐसा तो नहीं कि वो नर्वसनेस की वजह से रात को सोए ना हो। एक काम करता हूँ बाहर जाके चेक करता हूँ। अबे यार यहाँ पर भी नहीं है। Minchan, बेटा Minchan, अबे कहाँ जा सकता है? ऐसा नहीं होना चाहिए यार। shinchan चॉप, जल्दी से सुनो यार, Minchan नहीं मिल रहा है।
अरे फ्रैंकलिन भैया सोने दो ना।
shinchan वैसे भी तेरे स्कूल का टाइम होने वाला है। चॉप तू भी उठ यार, मुझे अभी टेंशन हो रहा है, पता नहीं वो कहाँ पर गया होगा। अबे घोड़े बेचकर सोना बंद करो, उठो।
अरे क्या हो गया, क्यों चिल्ला रहे हो सुबह सुबह, दिमाग ही खराब कर दिया है। आपको पता है ना मैं आराम से उठता हूँ।
तो उठता होगा आराम से भाई, पर अब मुझे डर लग रहा है, Minchan पूरे घर में नहीं मिल रहा है। मैंने उसके दोस्तों को भी कॉल किया पर एक भी जन नहीं उठा रहा है।
अरे इतने सुबह करोगे तो कौन ही उठाएगा।
एक काम करो, मेरे पीछे आओ जल्दी जल्दी, हमें Minchan को ढूंढने जाना होगा। पर हम लोग जाएंगे कहाँ पर यार, मेरा तो दिमाग भी नहीं चल रहा, कुछ तो सोचना पड़ेगा। एक काम करता हूँ, यहाँ भी चेक कर लेता हूँ। Minchan, Minchan बेटा देख, ज्यादा डरने की कोई बात नहीं है, अगर तुझे स्कूल नहीं जाना तो ठीक है, जब तेरा मन करे तब जाना। अबे यार ऊपर भी नहीं है, क्या गड़बड़ है ये सब। shinchan वो कहाँ जा सकता है?
अरे मुझे कैसे पता होगा, मैं तो सो रहा था ना।
यही तो प्रॉब्लम है, वो तेरे बाजू से गायब हो गया और तुझे पता भी नहीं है।
और अभी इसको छोड़ो और उसे ढूंढने पर ध्यान दो।
अच्छा ठीक है, काम करो जल्दी से आ जाओ, हम लोग घर के बाहर जाकर ढूंढते हैं, क्या पता वो गार्डन वार्डन में टहलने गया हो।
अरे नहीं, वो अकेला कहीं पर भी नहीं जाता।
आपने उसके दोस्तों को कॉल किया था ना? अरे यार मैंने बोला तो सही, किसी ने नहीं उठाया। एक काम करते हैं, उसके दोस्त के घर पर जाके आते हैं, उसका एक बहुत अच्छा दोस्त है।
अरे बहुत तो बोलो ही मत, उसका बस एक ही दोस्त है।
अरे बहुत अच्छा बोला, बहुत दोस्त नहीं बोला मैंने। वैसे भी Minchan है ना, दोस्ती करने में थोड़ा कच्चा है, बहुत ज्यादा ही भोला है वो, जल्दी डर जाता है।
हाँ ये बात तो आपने एकदम सही बोली, वो shinchan जितना मुंहफाड़ नहीं है।
अरे ये क्या बात हो गई, उसकी तारीफ करनी है तो मेरी बेइज्जती करोगे? shinchan तू पागल है क्या? इस टाइम भी तुझे ये सब सूझ रहा है। चॉप ना तेरी बुराई कर रहा था ना Minchan की तारीफ, वो बस बता रहा था कि वो कैसा है।
अरे ऐसी बातें तो ठीक है, वरना मुझे गुस्सा बहुत जल्दी आता है।
हाँ तो आता होगा गुस्सा, मैं थोड़ी ना तुमसे डरता हूँ।
अच्छा ऐसी बात है क्या, फिर तो मैं बता देता हूँ फ्रैंकलिन भैया को कि तुमने परसों क्या किया था।
अरे क्या क्या किया था मैंने? मैं, मैंने तो कुछ भी नहीं किया। चॉप तू इतना डर क्यों रहा है? और shinchan तू मुझे बता इसने क्या किया था?
अरे बोलो चॉप बता दूं क्या?
अरे नहीं नहीं मत बताना। shinchan अब तो तू बता के रहेगा, वरना तेरी चौको चिप में बंद करवा दूंगा।
अरे कुछ भी नहीं किया था, मैं तो ऐसे ही डरा रहा हूँ। देखा जब कुछ भी नहीं किया तो भी डर रही हो और बात कर रही हो कि मुझसे नहीं डरती।
तुमने झूठ बोला।
अरे मैंने झूठ नहीं बोला, मैंने बस मजाक किया था।
मान गया shinchan, बिना मतलब बेचारे चॉप को तूने डरा दिया। और चॉप तू भी कितना फट्टू है, तूने परसों क्या किया तुझे वो भी याद नहीं।
और बात ऐसी नहीं है, मुझे कल का खाया हुआ याद नहीं रहता, परसों की बात कैसे याद होगी। और मैं जो भी मस्ती करता हूँ ना shinchan के साथ ही करता हूँ, अकेला नहीं करता।
ये बात तो तूने एकदम सही बोली, सारे मस्ती और शरारत की जड़ है ना shinchan ही है।
ये देखो फिर से गाड़ी ठोक दी, खुद पर तो ध्यान देते नहीं हो, दूसरों की बातों पर ज्यादा देते हो।
अरे यार हो जाता है कभी कभी, मैं टेंशन में हूँ। अब उतर जाओ यार, हम लोग पहुंच गए, जाके जॉनी से बात कर लेते हैं, पता नहीं इसे भी पता होगा या नहीं, या फिर क्या पता वो इसके ही घर पर हो। वैसे आप लोग जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको क्या लगता है कि Minchan कहाँ पर होगा।
अरे ये देखो ये रहा जॉनी।
वाह यार कितना अच्छा बच्चा है, सुबह सुबह उठ के मेडिटेट कर रहा है। ये सब लक्षण तुझ में भी होने चाहिए shinchan.
अरे यार यहाँ पर आप ज्ञान बांटने आए हो या Minchan को ढूंढने आए हो?
ढूंढने तो वैसे Minchan को ही आए हैं, पर इसका ये पूरा होगा तभी इससे बात करेंगे ना। अरे जॉनी सुनना, मेरे पास टाइम नहीं है, मुझे पूछना था कि Minchan यहाँ पर आया था क्या? पता नहीं यार सुन भी रहा है या नहीं।
अरे ये क्या बकवास कर रही हो, उसे सुनाई देता है, योगा करते टाइम कोई बहरा थोड़ी ना होता है।
हाँ रे मुझे मालूम है, बस ऐसे बोल रहा हूँ, तू तो पीछे ही पड़ जाता है। जॉनी तू सुन रहा है तो ये सब बंद कर यार।
अरे सॉरी फ्रैंकलिन भैया, वो क्या है, मैं योगा करने के बाद ही उठता हूँ, मेरी आदत है। वैसे अभी मेरे स्कूल जाने का टाइम होने वाला है।
हाँ तू चले जाना, बस इतना बता दे कि Minchan को कहीं पर देखा है क्या, वो मिल नहीं रहा है।
मैंने देखा तो नहीं है, पर रात को उसका फोन आया था मेरे पास, वो बहुत ज्यादा नर्वस लग रहा था। वो कह रहा था कि उसे स्कूल नहीं जाना है, पर आप लोग उसे भेज के रहोगे, खास करके shinchan भैया। अरे तो मैं तो भेजूंगा ही ना। अरे नहीं, वो बहुत स्मार्ट है, बस वो डर रहा है पहले दिन की वजह से, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो घर से भाग गया है।
अरे नहीं नहीं भाई ऐसा मत बोल, ऐसा तो नहीं कर सकता वो कुछ, पता नहीं क्या हो गया यार, स्कूल ही तो जाना था, जंग पर थोड़ी जाना था। अरे हो जाता है कभी कभी, वो बच्चा है, इतना थोड़ी ना समझता है। इसी बात की तो टेंशन है कि वो छोटा है, कुछ समझता नहीं है और घर से भी गायब है, उसे गांव से आए एक महीना भी नहीं हुआ है।
अरे क्या बात कर रही हो, फिर तो आपको उसे ढूंढना चाहिए। अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, जॉनी एकदम सही बोल रहा है, चलो कहीं बाहर जाकर ढूंढते हैं।
देखो अपने को पता नहीं चलेगा कि इतने बड़े शहर में वो कहाँ गया है, हमें जाके पुलिस कंप्लेन करनी होगी।
अरे क्या बात कर रहे हो, तुरंत ही इतना बड़ा कदम।
नहीं यार वो बहुत छोटा है, मुझे जाके पुलिस में बताना ही पड़ेगा ताकि हमारी और मदद हो सके, वो लोग उसे आसानी से ढूंढ सकते हैं, उनके नेटवर्क होते हैं। हाँ ये बात तो फ्रैंकलिन भैया ने एकदम सही बोली, अब तो मुझे भी Minchan का टेंशन होने लगा है, पहले भी वो एक बार गायब हो चुका है, वो तो अगर इस शहर में भी घूम गया ना तो फिर से घर का रास्ता नहीं ढूंढ पाएगा। मैं उसके बाकी दोस्तों को भी कॉल लगा के ट्राई कर लेता हूँ। उठा लो उठा लो यार, ये भी नहीं उठा रहा है, दूसरे को करता हूँ, ये भी नहीं उठा रहा है।
अरे कैसे उठाएंगे, वो उसके दोस्त ही नहीं है, वो तो Minchan जहाँ पर खेलने जाता था ना उसके साथ खेलते थे बस।
अरे तो खेलते थे तो थोड़ी बहुत तो दोस्ती हुई होगी ना।
अरे नहीं, वो बस जॉनी को जानता था और वो बाकी सब तो जॉनी के दोस्त थे।
अबे तो ये बात तुझे पहले बतानी चाहिए ना। चलो गाइस कोई बात नहीं, अब एक ही रास्ता बचा है फाइनल वाला, पुलिस स्टेशन, हमें वहां पर जाना ही होगा। चलो हम लोग बस पहुंचने ही वाले हैं, गाड़ी को यहीं पर पार्क करते हैं।
अरे आपको लगता है वो लोग इसे ढूंढ पाएंगे?
मुझे लगता है यार पुलिस वालों का काम ही ये होता है, और अपन तीन जन मिलके कितना कुछ ही कर लेंगे। अब बस इनके भरोसे हूँ मैं। जल्दी जल्दी जाते हैं अंदर। ओ यार सुबह सुबह ये सब देखना पड़ रहा है, इनको सुबह सुबह पुलिस पकड़ कर लाई है। सर मुझे एक मिसिंग कंप्लेंट लिखवानी थी। दरअसल मेरा एक छोटा भाई है Minchan नाम का, वो रात से गायब है। जब मैं सुबह उठा था तो वो मुझे दिखा ही नहीं।
हाँ तो फिर तुम्हें कैसे पता कि वो रात से गायब है? क्या पता सुबह से गायब हो।
नहीं नहीं, मैं सुबह जल्दी उठ गया था, अगर सुबह गायब होता ना तो मुझे पता चल जाता, या किसी ना किसी ने तो उसे देखा ही होता।
अच्छा ठीक है, लास्ट टाइम कहाँ देखा था वो भी बताओ।
लास्ट टाइम मैंने उसे अपने घर पर ही देखा था। ये जो बच्चा आप देख रहे हो उसका नाम shinchan है, वो हूबहू इसके जैसा ही दिखता है और वो एक टोपी पहन के रखता है हमेशा।
अरे चुप जरा यहाँ तो देखो, हम लोगों ने सुबह से नाश्ता भी नहीं किया और ये लोग चोरी करके पकड़े भी गई। बेचारे लोग कितनी मेहनत करते हैं ना सुबह सुबह।
अरे इसे मेहनत नहीं कहते, दूसरों की मेहनत पर डाका डालना बोलते हैं।
अरे वो जो कुछ भी हो, मेहनत तो मेहनत होती है ना। वैसे इनको देख के मुझे डर लग रहा है, मुझे लगता है मुझे अपनी मस्ती कम करनी पड़ेगी, वरना एक दिन ये लोग मुझे भी सुबह उठा कर ले जाएंगी।
एक मिनट, ये लोग कहीं उसी बच्चे की बात तो नहीं कर रहे? एक्सक्यूज मी, मैंने आपकी सारी बातें सुनी है, कहीं आप उस टोपी वाले बच्चे की तो बात नहीं कर रहे? मैं जानता हूँ उसे, वो शायद इसी बच्चे जैसा दिखता है।
एक मिनट, हाँ आपने एकदम सही कहा, वो हूबहू इसके जैसा ही दिखता है, वो इसी का ही छोटा भाई है। आपने उसे कहाँ पर देखा? तुम लोगों को ध्यान रखने नहीं होता है। हाँ हाँ मैं मानता हूँ सारी हम लोगों की गलती है। दरअसल बात ऐसी है कि सुबह उसे स्कूल जाना था और वो उसका पहला दिन था, वो शायद बहुत ज्यादा नर्वस हो गया था इसलिए घर से ही भाग गया। ये कोई बात होती है, तुमने उस पर प्रेशर डाला होगा। अरे नहीं नहीं, मैंने कोई प्रेशर नहीं डाला।
अरे फ्रैंकलिन भैया की झूठ बोलते हो, आपने डाला था।
अरे यार shinchan चुप रहेगा, मैं बात कर रहा हूँ ना। आप मुझे बता सकते हो आपने उसे कहाँ देखा था?
मैंने उसे सुबह सुबह पुलिस स्टेशन के सामने से जाते हुए देखा। जब ये मुझे अकेला दिखा तो मुझे शक हो गया था कि जरूर कुछ गड़बड़ है, तो मैंने इसे पुलिस स्टेशन में ही बुला लिया।
क्या बात कर रहे हो, आप उसे बुला सकते हो?
हाँ जरूर, रुको। हे बच्चे बाहर आओ।
अरे ये क्या फ्रैंकलिन भैया, आप तो यहीं पर आ गए। प्लीज मुझे माफ कर देना, मैं घर से भाग गया था, मेरा ऐसा करने का बिल्कुल भी मन नहीं था, पर मैं बहुत ज्यादा मजबूर था। मुझे तो बाहर निकल के ये भी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं कहाँ पर जाऊँ। ये तो भला हो पुलिस अंकल का कि उन्होंने मुझे बुला लिया। ये बहुत ही गलत बात है Minchan.
हाँ तुमने बहुत गलत किया, अगली बार ऐसा कुछ करना मत।
अरे नहीं नहीं, मैं अगली बार ऐसा कुछ नहीं करूंगा, मैं बस डर गया था इसलिए मैंने ये सब किया। वैसे ये सब बहुत गलत है, किसी भी बच्चे को नहीं करना चाहिए।
shinchan Minchan चॉप, आखिरी बार मेरी बात सुन लो, आज के बाद से कुछ भी हो जाए कोई भी घर से भागेगा नहीं, वरना उसे मैं छोड़ूंगा नहीं।
ए, ए, शर्म नहीं आती, पुलिस स्टेशन में बच्चों को धमकी देते हो, तुम्हें अरेस्ट करूँ क्या?
अरे नहीं नहीं सर, मैं धमकी नहीं दे रहा था, मैं बस बच्चों से बात कर रहा था।
अरे नहीं नहीं, धमकी दे रही है, ऐसी धमकी ये मुझे रोज देते हैं, पर मैं एक बहादुर बच्चा हूँ, डरता नहीं हूँ इनसे।
ये हुई ना बात बच्चे, अगर कोई तकलीफ हो तो मुझे फोन करना, इसकी हालत खराब कर दूंगा मैं।
अरे क्या यार सर, आप इनको सर पर चढ़ा रहे हो, ये वैसे भी बहुत मस्तीखोर है, इसे और हिम्मत मिल जाएगी। हाँ हाँ आप एकदम सही बोल रहे हो। चलो चॉप, कहीं पर तो तू मेरे साथ बोला, चलो बहुत हो गया, हमें यहाँ से निकलना है। shinchan तेरे स्कूल का भी टाइम हो रहा है। वैसे अगर यहाँ पर आ ही गए हैं हम लोग तो एक और काम मुझे याद आया, पहले वो निपटा लेते हैं।
अरे कौन सा काम, जरा हमें भी तो बताओ।
हाँ इतने सुबह सुबह कौन सा काम है? अरे यार तुम लोग भूल गए, shinchan का स्कूल यूनिफॉर्म जो सिलवाने दिया था ना, उसे लेना भी है, और Minchan का भी तो माप देना है। अरे हाँ ये बात तो हमारे दिमाग से निकल गई थी। अब सबसे पहले वहीं पर जाएंगे, पहले shinchan का यूनिफॉर्म ले लेंगे और Minchan का माप दे देंगे ताकि यूनिफॉर्म जल्दी से आ जाए Minchan का भी।
अरे क्या बात कर रही हो, मुझे भी नए नए कपड़े मिलेंगे।
चिंता मत कर Minchan, जरूर मिलेंगे, और टेंशन मत ले, तुझे अगर आज स्कूल नहीं जाना तो मत जाना, जब तेरा मन करे तब जाना, कोई फोर्स नहीं है।
अरे नहीं नहीं, अब मैं समझ गया हूँ, मैं भी shinchan भैया के साथ स्कूल जाऊंगा।
पक्का ना, इस बार पलटेगा तो नहीं?
अरे नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं, जितना डर मुझे स्कूल जाने से लग रहा था ना, उससे ज्यादा तो जब मैं घर से भाग गया था ना तब मुझे लग रहा था।
हाँ वैसे तूने बहुत गलत किया था, वो डरने वाली बात भी थी, और तेरे से ज्यादा तो डरने वाली बात वो हमारे लिए थी। अगर तुझे कुछ हो जाता तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेता, सब कुछ मुझ पर ही आता ना। आप उसके लिए डर रहे हो कि आप पर नाम आ जाता उसके लिए? देख लॉजिकली बोलूं तो मैं दोनों चीज के लिए डर रहा था, वरना लोग क्या बोलते, तू एक बच्चे को तक नहीं संभाल पाया।
अरे हाँ वैसे एक बात तो है, आप बच्चों को संभाल भी नहीं सकते, ये तो मैंने अपने पाँच साल के एक्सपीरियंस में देख लिया है।
shinchan बकवास बंद कर दे यार, कुछ भी बोलता रहता है, मतलब कुछ भी। चलो यार हम लोग दुकान पर पहुंच गए, जल्दी से गाड़ी को यहाँ पर रोकते हैं। चलो फटाफट उतरो, यूनिफॉर्म लेने का टाइम आ चुका है। अरे यार Minchan क्या कर रहा है, रास्ते से हट। आ, मैडम जी दरअसल मैं shinchan का यूनिफॉर्म लेने आया हूँ। मैंने एक हफ्ते पहले उसका माप दिया था और मेरा एक और छोटा भाई है, उसका माप देना है अभी, उसकी भी यूनिफॉर्म सिलवानी है।
अच्छा ठीक है सर, आप जैसा कहे। shinchan की यूनिफॉर्म रेडी है, आप उसे जाके ट्राई कर सकते हो।
देख Minchan, तेरा माप तू इधर दे देना और shinchan जाके जल्दी से तेरा यूनिफॉर्म चेक कर ले। पता नहीं गाइस बराबर सिला भी होगा या नहीं। जल्दी से आएगा क्या? लड़कियों की तरह नखरे कर रहा है, इतना टाइम कौन लगाता है यार।
अरे चिंता मत करो, बस ताली बजाओ, देखो हीरो आ गया है। दोस्तों यार जल्दी से कमेंट करके बताओ कि मैं स्कूल के यूनिफॉर्म में कैसा लग रहा हूँ। मुझे तो लगता है मैं एकदम ढासू लग रहा हूँ। इन्होंने मुझे एक फ्री में बैग भी दिया है, मैं आज से स्कूल यही बैग लेकर जाऊंगा।
वाह यार shinchan, तू तो सच्ची में बहुत अच्छा लग रहा है यार। Minchan तेरा भी यूनिफॉर्म आ जाएगा कुछ ही दिनों में। चलो अब चलते हैं, स्कूल का टाइम हो गया है। तुम्हें यहाँ से पहले स्कूल ही छोड़ देता हूँ, उसके बाद आराम से घर चला जाऊंगा, क्योंकि अभी घर जाके नहाऊंगा तैयार होऊंगा तो ज्यादा लेट हो जाएगा। और वैसे भी shinchan तू तो यूनिफॉर्म के साथ तैयार है, Minchan का यूनिफॉर्म आया नहीं है तो वो तो ऐसे ही चलेगा।
अरे हाँ कोई बात नहीं, जब आएगा तब देखा जाएगा, अभी तो स्कूल जाते हैं।
वाह यार तू तो एक ही दिन में बदल गया। चलो उतरो फटाफट, स्कूल आ चुका है। हम लोग लगता है थोड़े से लेट हो गए, कोई बच्चा दिखाई नहीं दे रहा, पर टीचर को बता देना आज थोड़ी प्रॉब्लम हो गई थी तो हमें थोड़ा सा लेट हो गया है।
अरे आप चिंता मत करो, shinchan यहाँ का डॉन है, उसे कोई भी नहीं डांटेगा। चलो बाय बाय।
चलो गाइस दोनों बच्चे स्कूल जा चुके हैं, फाइनली सब कुछ ठीक हो गया, Minchan भी स्कूल चला गया है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। उसी के साथ अगर आपको इसका नेक्स्ट पार्ट देखना है तो जल्दी से कमेंट कर देना और हमें FOLLOW कर लेना Instagram पर। मैं आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद।